नमस्कार साथियों, मेरा नाम Shashi Kumar और आज मैं Gandhi Fellowship के बारे में आपको सारी जानकारी, अपने अनुभव और अनंत संभावनाएं आपके साथ साझा करूंगा। गांधी जयंती के अवसर पर हर साल इसका एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाता है, तो अगर आप इसके बारे में सोच रहे हैं या आप इसके बारे में जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं या आप चाहते हैं कि इस तरीके के leadership प्रोग्राम में आप इनरोल हों या आप चाहते हैं कि आपके कोई जानने वाले इस तरीके के Gandhi Fellowship में इनरोल हों या आप किसी भी तरीके से इस तरीके के leadership जर्नी या सेल्फ डेवलपमेंट प्रोसेस के बारे में जानना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। आ, शुरू में अपने आ, तो इसके साथ मैं स्टार्ट करता हूँ। स्टार्ट करने के लिए मैं अपने अनुभवों से स्टार्ट करूँगा कि कैसे आ, मेरा दिनचर्या रहता था एज अ गांधी फेलो, आ, किन प्रोसेसेस के साथ, किन लोगों के साथ मेरी काम होती थी और क्या चीज़ें मैं कर पाया था, तो उन सारी चीज़ों के बारे में आपके साथ शेयर करूंगा। अगर आपको लगता है कि इस वीडियो को आपको स्पीड में देखना है तो आप स्पीड बढ़ा सकते हैं या स्पीड कम कर सकते हैं अपने मर्जी के हिसाब से। तो स्टार्ट करते हैं। तो आ, आई मेरे लिए Gandhi Fellowship एक एक्सीडेंटल जर्नी था। आ, मैंने सोचा नहीं था। पाँच साल का मास कम्युनिकेशन का कोर्स कर रहा था, तीन साल बाद मुझे लगा कि मुझे Gandhi Fellowship पे अप्लाई करना चाहिए और एक्सीडेंटली मेरा हो गया and I landed up to Gandhi Fellowship. तो अब जर्नी कैसी रही उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहला तो जो मुझे मिला Gandhi Fellowship में वो ये था कि मैं बच्चों के बीच में हम रोज जा रहे थे, हम हमारे लिए बच्चों के साथ क्लासरूम इंगेजमेंट, उनके साथ एक्टिविटीज़ करना, उनके साथ बहुत सारी बातचीत करना, उनके साथ टीचरों से बातचीत करना, उनके क्लासरूम को देखना, उनके साथ बहुत सारे तमाम एक्टिविटीज़ के साथ मिड डे मील में उनके साथ खाना खाना और एक दोस्ताना माहौल उनके साथ बनना, ताकि हम जो गवर्नमेंट स्कूल्स है वहाँ पे शिक्षा कैसी चल रही है, बच्चों के लिए सारी चीज़ें कैसी हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर, टीचर्स का पूरा इन्वायरमेंट, कम्युनिटी का पार्टिसिपेशन, सारी चीज़ों को समझना। और समझने के दौरान ही चीज़ें धीरे धीरे स्टार्ट हुई और जैसे जैसे मेरी समझ विकसित हुई हमने एक को क्रिएट करके कुछ कुछ स्कूल प्रोसेसेस में काम करना स्टार्ट किया, जैसे लाइब्रेरी पे, स्कूल असेंबली पे, बिल्डिंग एज लर्निंग एड पे, बाल संसद पे, इस तरीके से बहुत सारे स्कूल प्रोसेसेस पे हम एक एक करके अपना को क्रिएशन स्टार्ट किए और स्कूलों में जाके इसके लिए फील्ड विजिट करके चीज़ों को बेहतर करने की दिशा में काम करने लगे। और इसमें बहुत बड़ा योगदान रहा है कि हम कैसे अपने ब्लॉक लेवल पे, मैं दो ब्लॉक देख रहा था, नावकोठी और चरिया बरियारपुर, जहाँ के ब्लॉक के स्टेक होल्डर्स जितने भी थे, ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर्स और रिसोर्स पर्सन जितने भी थे, जितने एजुकेटर्स थे, क्लस्टर लेवल पे भी सेम क्लस्टर कोऑर्डिनेटर्स होते हैं, तो उन सारे लोगों के साथ मिलके बातचीत करना कि इस प्रोसेस को कैसे अच्छा किया जा सकता है, अगर उनके ही ब्लॉक या क्लस्टर में कुछ अच्छी चीज़ें चल रही है तो उनके साथ साझा करना और एक तरीके से एक इन्वायरमेंट बनाना जहाँ पे कि इनोवेशन के लिए जगह हो, जहाँ पे फैसिलिटेशन के लिए जगह हो, जहाँ पे बच्चों को फोकस्ड लर्निंग कराने की जगह हो, तो उन सारी चीज़ों को उनके बीच रखना। और मेरे लिए ये भी था कि जब हम गवर्नमेंट के साथ बातचीत करते हैं तो उस तरीके से तैयारी करके और एक तरीके से, क्योंकि वो डायरेक्टली स्कूलों में जाके चीज़ों को बेहतर करने वाले थे, तो ये मौका मिला और इसका बहुत अच्छा अलग अलग प्रोग्राम के साथ हमने इस पे काम किया था। जैसे इसमें बहुत सारे फोटोज़ आप देख रहे हो, वो एक्सेलरेटेड लर्निंग प्रोग्राम की है, जहाँ पे फाउंडेशनल skills की बात हो रही है, उनको कैसे ठीक किया जाए, बच्चों के बीच लर्निंग एबिलिटीज़ को कैसे बढ़ाया जाए ताकि वो पढ़ सकें, ताकि वो कॉम्प्रिहेंड कर सकें, ताकि वो मैथ्स के जो छोटे सम्स हैं उसको कर सकें। आ, उसी दौरान के कुछ न्यूज़पेपर के आर्टिकल्स हैं जिसमें कि जो हमने इनिशिएटिव्स लिए थे उनके बारे में न्यूज़पेपर में भी छपना, क्योंकि हर बार जब हम न्यूज़पेपर खोलते हैं और हम स्कूल के बारे में पढ़ते हैं तो वहाँ पे कुछ नेगेटिव न्यूज़ ही हमें दिखती है, चाहे वो मध्याह्न भोजन का टाइम पे ना मिलना हो, चाहे खाने में कुछ आ, आ, जो अलग अलग चीज़ें मिल जाती हैं वो मिलना हो, तो इस तरीके की कुछ कुछ नेगेटिव चीज़ें हम देखते हैं। बट पॉजिटिवली अगर हम शेयर करें कि कैसे एजुकेशनल इनिशिएटिव्स बदल रहे हैं और उससे बच्चों को कितना फ़ायदा हो रहा है, और फाउंडेशनल skills में हो या किसी तरीके के साइंस की चीज़ों में हो, तो ये सारी चीज़ों को भी न्यूज़पेपर ने कवर किया। इसके बाद आता है कि जब हम स्कूल में काम करते हैं तो सिर्फ हम स्कूल में काम नहीं करते, हम बहुत सारे बच्चों के बीच, बहुत सारे टीचर के बीच, बहुत सारे कम्युनिटी के बीच भी जाने का हमें मौका मिलता है। कई बार जीविका के दीदियों के बीच में जाके जागरूकता करना कि स्कूल क्यों ज़रूरी है, घर पे कैसा आचरण बना रहना चाहिए, घर पे बच्चों को कैसी इन्वायरमेंट मिलनी चाहिए, उन सारी चीज़ों पे बात करना, कभी इनरोलमेंट के लिए कैंपेन करना, कभी ऐसे ही हम जब आ, अपनी जर्नी में जा रहे होते हैं तो बहुत सारी चीज़ों को देखते हैं, जैसे सरस्वती पूजा से पहले पंडालों के लिए मूर्तियों का बनना, तो उन सारी जगहों पे बातचीत करना रुक के, तो एक ठहराव सा जब हम कम्युनिटी के साथ बातचीत करते थे तब वो महसूस होता था और बहुत कुछ सीखने को मिलता था। इसी दौरान और भी ये होता था कि हम कम्युनिटी से जब बातचीत करते थे वो टू वे प्रोसेस होता था, तो उनको स्कूल से जोड़ना बहुत ज़रूरी था कि किस तरीके से उनको स्कूल से जोड़ा जा सके। तो कुछ डॉक्यूमेंट्रीज बनाना, कुछ मेला का आयोजन करना, कुछ इस तरीके से इवेंट्स का आयोजन करना जहाँ पे वो अपने स्कूल के बारे में एक अच्छी सी दस पंद्रह मिनट की डॉक्यूमेंट्री देखें और वो स्कूल में क्या चल रहा है उसकी प्रदर्शनी भी देखें। बच्चे अपने काम को लेके आ रहे हैं, बच्चे अपनी कविता को लेके आ रहे हैं, बच्चे अपने पेंटिंग्स को लेके आ रहे हैं, बच्चे इस तरीके से बहुत सारे क्रिएटिव आर्ट्स को लेके आ रहे हैं, ताकि जो परिवार में उनके माता पिता हैं उनको भी पता चले कि बच्चे अगर स्कूल जा रहे हैं तो क्या सीख रहे हैं। तो इस तरीके से भी बहुत सारे कम्युनिटी मोबिलाइजेशन इवेंट्स भी हमने किए अपने दो साल के जर्नी में, जो कि हमने Begusarai में आ, किए हैं। आ, इसके बाद एक प्रोसेस था कि पंद्रह बीस दिन के लिए मुझे एक गांव चुनना था। तो Begusarai का सबसे दो इम्पोर्टेंट टूरिस्ट स्पॉट है जयमंगलागढ़ मंदिर और कांवर झील। उसी के बीच में जयमंगलागढ़ गांव पड़ता है, वहाँ पे मुसर टोला है और तो उस मूसा टोला में मैंने सोचा कि वहाँ पे बिताया जाए, क्योंकि वो ऐसी कम्युनिटी थी जिनके साथ मेरा पर्सनली बहुत डायरेक्ट कभी रहा नहीं था। तो उनके बीच रहना शुरू हुआ। शुरू में तो घर नहीं मिला, बट स्कूल के किसी कोने में रहना और एक होस्ट फैमिली जो मिला, उसके बाद फिर वहाँ से चीज़ें शुरू। क्योंकि आप जब विलेज इमर्शन या कम्युनिटी इमर्शन में जाते हो तो हमारे पास कुछ नहीं था, हमारे पास ना पैसे थे, ना गाड़ी थी, ना खाना था, ना कुछ नहीं। हमें उन कम्युनिटी के बीच में रहना था, उनके सारे जरूर चीज़ों को समझना था, उनका नज़रिया किस तरीके से स्कूल के प्रति, क्यों अभी भी शिक्षा इन जगहों पे बच्चों के लिए वंचित रखा जा रहा है, क्यों अभी भी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप नहीं हो पा रहा है। तो इन सारी चीज़ों को समझना, प्लस एक तरीके से जैसे हम हर सा हर दिन शाम को हम अपने फेलो हाउस में डीब्रीफ करते हैं, वैसे ही अपने होस्ट फैमिली के मेंबर्स के साथ डीब्रीफ करना, उनके साथ मिलना। और इस दौरान बहुत सारे कम्युनिटी के इंपॉर्टेंट इवेंट्स भी हुए, जैसे आ, कई बार अगर शादी होती है तो वो स्कूल के भवन में ही होती है, तो वो मेरे ही कमरे में उनका आयोजन होना, या इलेक्शन कमीशन का जो आ, एक तरीके से वोटिंग के लिए स्टार्ट होना, तो वो सारे कैंपेन्स, वो सारी चीज़ें भी देखना, विटनेस करना एक गांव में रहते हुए। तो बहुत खूबसूरत सी जर्नी रही थी मेरे लिए विलेज इमर्शन पंद्रह दिनों के लिए। और लास्ट दिन मैंने अपने जन्मदिन के दिन पे बच्चों के बीच में ही सेलिब्रेट किया था, जो कि सबसे बेहतर या कह सकते हैं सबसे यादगार पल था मेरे लिए विलेज इमर्शन का। इसके बाद आता है लर्निंग जर्नी, जहाँ पे हम एक नए जिले में जाते हैं, एक नए जगह पे जाते हैं, वहाँ पे जितनी भी डेवलपमेंट के लिए ऑर्गेनाइजेशंस काम कर रही है उनके काम को देखते हैं, उनके लोगों से मिलते हैं, उनसे बातचीत करते हैं, सारी चीज़ों को समझते हैं और एक तरीके से इंगेज होने की कोशिश करते हैं। तो एक हफ्ते दस दिन में बहुत सारे एन जी ओ, बहुत सारे development organisation, industrial visit, schools में जाना और communities से भी मिलना, तो ये भी एक बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा था डिफरेंट पर्सपेक्टिव को गेन करने में about the development sector. Boot camp जहाँ से चीज़ें शुरू भी होती है, जहाँ पे बीच में जाके रिफ्लेक्शन भी होती है, जहाँ पे चीज़ों को एंड भी किया जाता है Gandhi Fellowship में। तो वहाँ पे एक बहुत अच्छी कम्युनिटी मिलती है, डाइवर्स कम्युनिटी मिलती है। जैसे मैं बोलूँ अगर Batch eleven में तीन सौ प्लस फेलोज थे हम लोग, तो हम सारे लोग एक जगह पे इकट्ठा होते थे और ग्रुप्स में डिवाइड होकर बहुत सारे सेशंस अटेंड करते थे, कई बार एक्टिविटीज करते थे, कई बार बातचीत होती रही होती थी और शाम में खेलना होता था या लोगों से डायरेक्टली कन्वर्सेशन करने का मौका। तो इस तरीके से बहुत अच्छा एक माहौल मिलता है बूट कैंप का, जहाँ पे आप सिर्फ अपने बीच नहीं रहते हो, अपने लोगों के बीच नहीं रहते हो, बट एक लार्जर कम्युनिटी का पार्ट बनते हो जो कि आप इसके बाद ले जा रहे होते हो उस कम्युनिटी को। तो ये कुछ उसकी तस्वीरें हैं। विपस्सना ग्यारह दिन की जर्नी थी जहाँ पे हमने ये पटना में किया था और हमारे लिए ये एक तरीके का ऐसा, क्योंकि मैं जस्ट जॉन्डिस से हील कर रहा था जब मैं विपासना स्टार्ट करने वाला था, तो मैं एक तरीके से वो हीलिंग जर्नी, एक तरीके से खुद के साथ बिताना वो जर्नी, और बहुत सारे सेल्फ थॉट्स आते हैं जिसमें कि अच्छे बुरे सारे तरीके के थॉट्स आते हैं और आप उनको फेस कर रहे होते हो, क्योंकि आप आठ घंटे जैसा मेडिटेशन कर रहे हो शुरू में और फिर बाद में विपस्सना। तो इस तरीके का एक रूटीन फॉलो होता था और खाना जो था वो बहुत एक तरीके से स्वादिष्ट भी कह सकते हैं, एक तरीके से बहुत साधारण भी कह सकते हैं, बट उसका बहुत एक बहुत बड़ा योगदान है हमारे आम दिनचर्या में अगर हम उसको फॉलो करते हैं। तो इस तरीके से सारी चीज़ें चली। और शुरू में जो आ, हमारे सेवक सेविकाएं थी वो बहुत स्ट्रिक्ट थी, बट एंड में जाते जाते वो भी एक कॉलेज नुमा कैफेटेरिया जैसा माहौल था ग्यारहवें दिन में बन जाता है, जो कि आप लास्ट फोटो में देख रहे हो। जो सेवक है वो हमारे साथ सेल्फी ले रहे हैं। तो इस तरीके का हमारा विपासना जर्नी रहा। गवर्नमेंट पार्टनरशिप में आप ब्लॉक लेवल, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे तो रेगुलर पार्टनरशिप करते ही हो, बट हमें मौका मिला था बारह तेरह महीने बाद स्टेट लेवल पे पार्टनरशिप करने का, जहां पे हम अपने डिस्ट्रिक्ट के काम को रख रहे थे, जहां पे हम अपने आगे के विजन को बता रहे थे, जहां पे हम कैसे काम कर सकते हैं, सारी चीजों को साझा कर रहे थे सरकारी अफसरों के साथ। तो वहीं पे हमने अपने जो आप फोटोज देख रहे हो उसमें आ, हमारे Begusarai Batch eleven की फोटोज है, टीम की फोटोज है, जिसमें कि प्रोग्राम टीम से भी लोग हैं और फेलोज भी हैं। तो वहाँ पे मुझे ये मौका भी मिला था वॉलेंटोल्ड कि मुझे ज़बरदस्ती बोला गया था कि because of my talent of documenting things कि आप पूरे uh, जो इवेंट है उसको एक तरीके से नोट डाउन कीजिए कि मतलब क्या चीज़ें चल रही है, क्या इंपॉर्टेंट हो रहा है, कुछ चीज़ें छूट रही हैं, कहीं पे क्या ऑब्जर्वेशन हो रहे हैं, कहाँ पे फीडबैक्स मिल रहे हैं डिफरेंट टीम्स को। तो एक तरीके से वो भी एक एक्सपीरियंस रहा था to note down about the event. एक बहुत स्पेशल प्रोजेक्ट जो कि बहुत लकी मैं फील करता हूँ, प्रिविलेज फील करता हूँ, क्योंकि ये बहुत सारे आ, सिर्फ बिहार में चार फेलोज को मौका मिला था, जिसमें से हमारे डिस्ट्रिक्ट से दो लोगों को नॉमिनेट किया गया था और मेरी टीम ने आ, मुझे भी इसके लिए चुना। तो बहुत प्रिविलेज था ये। और दस दिन की जर्नी थी ये, जहाँ पे दो दिन का ओरिएंटेशन और सात दिनों के लिए एक नए जिले जहाँ पे किसी भी तरीके का काम नहीं हुआ है हमारा, वहाँ पे जहानाबाद में जाके चीज़ों को स्टार्ट करना, डिस्ट्रिक्ट के साथ लाइजनिंग करना, डिस्ट्रिक्ट के साथ डॉक्यूमेंटेशन करना, जो भी बेस्ट प्रैक्टिसेस जल शक्ति अभियान में चल रहा है, जो कि दस से पंद्रह डिफरेंट डिपार्टमेंट्स के लिए वाटर कंजर्वेशन का जो कैंपेन था चल रहा था उस वक्त। तो इसी दौरान सेंट्रल नोडल ऑफिसर से मिलना, स्टेट नोडल ऑफिसर से मिलना, ट्रेनिंग टेक्निकल ऑफिसर से मिलना, डिस्ट्रिक्ट के एडमिनिस्ट्रेशन से मिलना, उनके काम को देखना, डिस्ट्रिक्ट में घूमना और बहुत सारी चीज़ें करने का मौका मिला। डिस्ट्रिक्ट की रैंकिंग जब हम आए थे तब अराउंड सेवेंटी फोर था और जब हम जा जाते वक्त अराउंड थर्टी टू के आसपास पे डिस्ट्रिक्ट रैंकिंग था, तो वो भी एक उपलब्धि थी। इसके साथ साथ हमने सोचा था एक डॉक्यूमेंट्री बनाने का, तो दस दिन में हमने एक डॉक्यूमेंट्री बनाई जो कि चौबीस मिनट की डॉक्यूमेंट्री है, यूट्यूब पे अवेलेबल है। और उस डॉक्यूमेंट्री को हमने डिस्ट्रिक्ट के जो डी एम थे उनके साथ रिलीज किया। जो लास्ट फोटो आप देख रहे हो वो डॉक्यूमेंट्री के रिलीज इवेंट की है जहानाबाद जिले में। तो इस तरीके से एक स्पेशल प्रोजेक्ट जहां पे Gandhi Fellowship में मैंने जो भी सीखा उनको एक जगह पे इंटीग्रेट करने का मुझे अगर कहीं पे मौका मिला Gandhi Fellowship के दौरान, तो ये स्पेशल प्रोजेक्ट था वो। तो और ये कुछ तस्वीरें हैं न्यूज़पेपर कटिंग्स की, जब हम डॉक्यूमेंट्री बना रहे थे या घूम रहे थे या बहुत सारी चीज़ों में इंगेज हो रहे थे जहानाबाद ज़िले में, तब की ये कुछ तस्वीरें हैं न्यूज़पेपर कटिंग्स की। इसके अलावा बहुत सारे अलग अलग माध्यम से भी चीज़ें पब्लिश हुई थी ऑनलाइन, बट ये कुछ तस्वीरें हैं। Fellowship में जिसके लिए लोग बेसब्री से इंतजार करते हैं शायद प्लेसमेंट्स के लिए कि आप फेलोशिप के बाद क्या करने वाले हैं, बट क्योंकि हमारा बैच जो था वो दो हज़ार अठारह से दो हज़ार बीस का था और दो हज़ार बीस में पैंडेमिक आती है और सारी चीज़ों को बहुत अलग तरीके से इस पे इम्पैक्ट करती है, तो उसमें से प्लेसमेंट भी एक ऐसा ही चीज़ था जहाँ पे बहुत सारी कंपनी जो आने वाली थी वो अपना आना रोक देती है और हमारे पास प्लेसमेंट्स के लिए खुद के साथ तैयारी करना के अलावा और कोई रास्ता नहीं बचता है। तो क्योंकि मेरा कम्युनिकेशन डॉक्यूमेंटेशन अच्छा था और एक तरीके से मुझे ये मौका मिला कि चीज़ों को लीड करने का कि कैसे हम अपने self growth पे, सेल्फ प्रोफाइल बिल्डिंग पे, अपने डिफरेंट जो भी हमारे एप्लीकेशन प्रोसेस है जिसमें हम अप्लाई कर रहे हैं उनके लिए पूरी टीम को तैयार करना, तो उन चीज़ों को लीड करना। जो आप लास्ट फोटो देख रहे हो उसमें सारे हमारे जितने भी पीयर्स थे उन सारे लोगों का प्रोफाइल्स है, तो उन चीज़ों को बनाना, फिर डिफरेंट एप्लीकेशंस में उनके साथ सपोर्ट करना, इंटरव्यूज के लिए तैयारी करना, ऐसे क्वेश्चंस लिखना। और बहुत गर्व महसूस होता है कि चार महीने के बाद हम सारे लोग प्लेस्ड थे कहीं ना कहीं, पैंडमिक जैसे मार्केट क्राइसिस के बाद भी। तो इस तरीके की हमारी जो प्लेसमेंट की प्रिपरेशन थी वो भी बहुत अच्छे से चलती है। और Gandhi Fellowship शायद यही सिखाना चाहता है हमें कि जिस तरीके का भी सिचुएशन हो, आप अपने आप को ऐसा लीड करो कि आप बाकी चीजों को भी लीड कर पाओ और एक तरीके से आप अपने लिए मौका खुद बनाओ। जरूरी नहीं कि मार्केट आपको तुरंत मौका दे दे, बट आप मार्केट में अपनी चीजों को रखो और अपने आप को एस्टैब्लिश करो, आपको मौका मिलेगा, क्योंकि बहुत जरूरत है ऐसे लोगों की। तो इस तरीके से Gandhi Fellowship की मुझे लगती है ये बहुत खूबसूरत लर्निंग रही है। और जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो हमें Gandhi Fellowship देता है वो है कोहोर्ट। हम अपने जैसे बहुत सारे डाइवर्स लोगों के साथ मिलते हैं, अलग अलग पार्ट से लोग आते हैं, और हमारे लिए भी एक पाँच से छः स्टेट्स के लोगों के साथ मिलना, उनके साथ सारे एक्टिविटीज़ को करना, रोज शाम को डीब्रीफ करना। डीब्रीफ बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट रहता था जहाँ पे हम डिस्कस करते थे, हम प्लान करते थे, बहुत सारी चीज़ों पे आइडिएट करते थे। इस तरीके से वो चीज़ों को चलना, कई बार आ, कुछ ट्रिप्स करना, कई बार आसपास की जगहों में एक्सपोजर विजिट करना, कई बार कुछ नए गेस्ट्स आ रहे हैं उनके साथ मिलना अपने ऑफिस में या उनके ऑफिस में जाके, और कई बार रिफ्लेक्शन के लिए कंसोलिडेशन जर्नी को भी शेयर करना। तो इस तरीके से बहुत सारे जो मोमेंट्स हैं वो अपने दोस्तों के साथ, अपने साथियों के साथ करने का मौका मिलता है। ये कुछ तस्वीरें हैं जो हमने जिया है Gandhi Fellowship के दौरान, कहीं बाहर घूमते हुए या कहीं कोई एक्सपोजर करते हुए या किसी एक प्रोसेस में सब साथ मिलके हम लोग एक साथ रहे। तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो मैं आज भी मेरे पास है और आगे भी हमेशा रहेगा वो है इस कम्युनिटी का साथ, इस पीयर ग्रुप का साथ, ये सारे साथी हमारे। तो इसी के साथ मैं वापस आता हूँ कि Gandhi Fellowship का जो एप्लीकेशन है दो हज़ार चौबीस छब्बीस का, वो एप्लीकेशन स्टार्ट हो गया है दो अक्टूबर से। और अगर आपको लगता है कि आप इसमें एलिजिबल होने के लिए आप छब्बीस साल से कम होने चाहिए, आपने ग्रेजुएशन कर लिया हो और अगर आपकी जो एकेडमिक्स में पचपन परसेंट से अबव है तो आप एलिजिबल हो। तो इस तरीके की एलिजिबिलिटी है। अगर आप करना चाहें, अगर आप फुल टाइम कमिटमेंट देने के लिए तैयार हैं, अगर आप अपनी सेल्फ डेवलपमेंट में काम करने के लिए तैयार हैं और डिफरेंट प्रोग्राम से जुड़ने के लिए तैयार हैं Gandhi Fellowship के, तो आप जरूर अप्लाई कीजिए। और जो Gandhi Fellowship में डिफरेंट बैचेस में चेंजेस आई हैं, जिस तरीके का मैंने शेयर किया, ज़रूरी नहीं कि आपको प्रोसेस वैसा ही मिले, बट जो values हैं, जो एक तरीके से डिफरेंट प्रोसेस है जो जिनसे आपका इंगेजमेंट होगा वो सेम रहेगा, बट आपके लिए वो प्रोसेस किस तरीके से काम करेगा वो डिफरेंट होगा। और डेफिनेटली Gandhi Fellowship भी एक तरीके से हर साल के साथ नर्चर हो रहा है, ग्रो हो रहा है। जैसे पेंडेमिक के लिए तो पेंडेमिक रेजिलियंस है अब, और टेक्नोलॉजिकली भी ए आई और सारी चीज़ों को इंटीग्रेट करने की एक कोशिश है, एक संभावना है, उस तरफ भी आप सोच सकते हो। तो अगर आप इन तरीके से अपने knowledge, skills और mindset को ग्रो करना चाहते हो एक अनपैरेलल अपॉर्चुनिटी के साथ कि डेवलपमेंट सेक्टर में अपने आप को एंट्री लेना चाहते हो, अपने आप को स्टैब्लिश करना चाहते हो, ग्रो करना चाहते हो, तो डेफिनेटली आपके लिए बहुत सुनहरा मौका है। आ, जो इसकी स्टाइपेंड है वो अराउंड सिक्सटीन थाउजेंड से लेके फोर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के अराउंड डिफर करेगा, और जिस भी प्रोग्राम में होगे उस तरीके से एडिशनल बेनिफिट्स भी आपको मिल रहे होंगे। आप रेसिडेंशियल प्रोग्राम भी है ये, तो इस तरीके से आप इस अपॉर्चुनिटी को कर सकते हो। इस साल अगर आप अप्लाई करते हो तो आप ये बड़े जो प्रोग्राम्स हैं उनका पार्ट हो सकते हो Gandhi Fellowship में। एक तो है ट्राइबल हेल्थ कोलैबोरेटिव, दूसरा है डिस्ट्रिक्ट कोलैबोरेटिव, तीसरा है डिजिटल भारत कोलैबोरेटिव जिसमें कि टेक्नोलॉजी एनेबल्ड सॉल्यूशंस पे काम हो रही है, और लास्ट है पिरामल स्कूल ऑफ leadership जहां पे leadership एबिलिटीज पे leadership को कैसे बिल्ड किया जा सकता है, चाहे वो आपका सेल्फ हो चाहे लीडिंग टुवर्ड्स अदर्स हो, उस सारी चीज़ों पे आप डिफरेंट प्रोग्राम्स का पार्ट बन सकते हो और डिफरेंट एस डी जीज पे काम कर सकते हो, एजुकेशन, हेल्थ, वाटर। तो इस तरीके से तमाम चीज़ों पे आपके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट अपॉर्चुनिटी बनेगा। अगर आपके पास कोई क्वेरी है जिसको आप Gandhi Fellowship टीम के साथ रखना चाहते हो तो आप दस बजे से पाँच बजे तक वर्किंग डेज में आप कॉल कर सकते हो या आप मेल कर सकते हो register at Gandhi fellowship dot O R G पे, या आप उनके website W W W dot Gandhi fellowship dot O R G पे जाके सारी इन्फॉर्मेशन को चेक कर सकते हो। और अगर इसी के साथ आ, मैं एक तरीके से चीज़ों को एंड करूंगा कि अगर आपने जिस तरीके की जर्नी मेरी देखी उस प्रोसेस में आप होना चाहते हो, सेल्फ डेवलपमेंट पे काम करना चाहते हो, अगर आपको लगता है कि डेवलपमेंट सेक्टर आपके लिए है, आप अपने knowledge skills को बढ़ाना चाहते हो, तो डेफिनेटली ये अपॉर्चुनिटी आपके लिए है। और जैसा कि महात्मा गांधी का एक बहुत अच्छा फेमस कोट है, be the change you want to see in the world. तो इसी के साथ अगर आपको लग रहा है कि आप पैशनेट हो तो डेफिनेटली ज्वाइन कीजिए। और अगर आप कनेक्ट होना चाहते हो तो हम हर प्लेटफॉर्म्स पे मौजूद हैं, लिंक्डइन, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम और यूट्यूब पे भी। तो आप कनेक्ट हो सकते हो Sarva SANDHI Foundation के नाम से आप कनेक्ट हो सकते हो। और ये जो वीडियो हम आपके लिए Gandhi Fellowship के बारे में सारी जानकारी, सारे अनुभव और एक तरीके से अनंत जो संभावनाएं हैं उस पर बात करने के लिए ये समर्थ इनिशिएटिव के द्वारा हमने आपके साथ ये वीडियो बनाया है, साझा किया है। और अगर आप इस इनिशिएटिव से जुड़ना चाहते हो तो कभी भी आप आके हमारे प्लेटफॉर्म से जुड़ सकते हो। तो इसी के साथ धन्यवाद।